एक के बाद हुए धमाकों से कुछ ही सेकंड में 300 करोड़ की लागत से तैयार हुए ये टावर्स खाक में मिल गए। इस दौरान पहले सायरन बजा, फिर तेज धमाके के साथ ही धूल का बड़ा गुबार आसमान में उड़ा और देखते ही देखते Noida में मशरूम ऑफ डस्ट छा गया। आज 28 अगस्त को Noida के चर्चित 32 मंजिला ट्विन टावर्स इतिहास के पन्नों में दर्ज हो गए। करीब ढाई बजे हुए एक के बाद एक धमाकों से कुछ ही सेकंड में 300 करोड़ की लागत से तैयार हुए ये टावर्स खाक में मिल गए। इस दौरान पहले सायरन बजा, फिर तेज धमाके के साथ ही धूल का बड़ा गुबार उठा और देखते ही देखते Noida में मशरूम ऑफ डस्ट छा गया। 3700 किलोग्राम बारूद के धमाके की आवाज कई किलोमीटर दूर तक लोगों को सुनाई दी। सेक्टर माइनस एक सौ सैंतीस और सेक्टर माइनस एक सौ बयालीस तक लोगों ने इन धमाकों की धमक को महसूस किया। वहीं कई किलोमीटर दूर सेक्टरों में बसे लोगों ने आसमान में उड़ रहे धूल के गुबार को देखा। बता दें कि इस इमारत के गिरने से पचपन हजार से अस्सी हजार टन मलबा निकलेगा, जिसे सीएन की प्लांट में निस्तारित किया जाएगा। हालांकि इसमें तीन महीने से अधिक का समय लगेगा। वहीं मलबे में से कई हजार टन सरिया और स्टील भी निकलने का अनुमान है। उधर धूल के बड़े गुब्बार के कारण आसपास के इलाके में वायु प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए Noida प्राधिकरण द्वारा एंटी स्मॉग गन समेत अन्य तकनीक का इस्तेमाल किया जा रहा है। सौ टैंकर पानी का छिड़काव कर पेड़ पौधों और घास पर जमी धूल को भी साफ किया जाएगा। इन ट्विन टावर्स में 711 ग्राहकों ने फ्लैट बुक कराए थे। इनमें से सुपरटेक ने छह सौ बावन ग्राहकों का सेटलमेंट कर दिया है। बुकिंग अमाउंट और ब्याज मिलाकर रिफंड का विकल्प आजमाया गया है। मार्केट या बुकिंग वैल्यू इंटरेस्ट की कीमत के बराबर प्रॉपर्टी दी गई है। बिल्डर ने प्रॉपर्टी की कीमत कम या ज्यादा होने पर पैसा रिफंड किया या अतिरिक्त रकम ली। जिन लोगों को बदले में सस्ती प्रॉपर्टी दी गई उनमें सभी को अभी तक बाकी रकम नहीं मिली है। ट्विन टावर्स के उनसठ ग्राहकों को अभी तक नहीं मिला रिफंड नहीं मिला है। ट्विन टावर्स के उनसठ ग्राहकों को अभी तक नहीं मिला रिफंड नहीं मिला है। रिफंड की आखिरी तारीख इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस थी। कुल 950 फ्लैट्स के इन दो टावर्स को बनाने में ही सुपरटेक ने 200 से 300 करोड़ रुपए खर्च किए थे। गिराने का आदेश जारी होने से पहले इन फ्लैट्स की मार्केट वैल्यू बढ़कर 700 से 800 करोड़ तक पहुंच चुकी थी। आसपास के इलाके में होने वाले वायु प्रदूषण को लेकर उत्तर प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने छह स्थानों पर manual ambient air quality monitoring station स्थापित किए हैं, जिनके जरिए वायु गुणवत्ता पर निगरानी रखी जा रही है। वहीं आसपास के इलाकों में रहने वाले लोगों से मास्क पहनने की अपील की गई है। Noida प्राधिकरण ने पार्श्वनाथ प्रेस्टीज एवं पार्श्वनाथ सृष्टि सोसाइटी, गेझा गांव, सेक्टर माइनस बानवे, तिरानवे, तिरानवे ए, तिरानवे बी आदि क्षेत्र में पहने वाले बच्चों, बुजुर्गों और सांस संबंधित रोगियों को एहतियात के तौर पर मास्क पहनने को कहा है। प्राधिकरण में एक कंट्रोल रूम की भी स्थापना की गई है। किसी भी प्रकार की समस्या से जुड़ी शिकायत दर्ज कराई जा सकती है। कंट्रोल रूम में अधिकारी आपदा प्रबंधन की टीम और अस्पतालों के संपर्क में रहते हुए आवश्यक प्रबंध सुनिश्चित कर रहे हैं।
बता दें कि ये twin Tower देश के नामी बिल्डर सुपरटेक के ड्रीम प्रोजेक्ट में शुमार थे। इनमें तीन, चार और पाँच बीएचके के फ्लैटों का निर्माण किया जाना था। दोनों टावरों को 40 मंजिल बनाने की योजना थी, लेकिन बीच में ही मामला कोर्ट में चला गया और काम पर रोक लग गई। बत्तीस मंजिला इन टावरों में 950 फ्लैट्स थे, जो अब ध्वस्त हो चुके हैं। जानकारी के मुताबिक बिल्डर ने जब इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया था तो इसका खूब प्रचार प्रसार किया गया था। 2006 में लॉन्च किए गया ये प्रोजेक्ट Noida का पहला सबसे आलिशान प्रोजेक्ट था। इसमें swimming pool, market, gym, club समेत अन्य सुविधाएं शामिल हैं। जानकारों की माने तो अगर ये twin Tower बनकर तैयार हो जाते तो वर्तमान समय में ये Noida ही नहीं बल्कि एनसीआर की सबसे शानदार आवासीय इमारत होती। ऐसी और जानकारी के लिए हमें सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।